राधे राधे दोस्तों, आज हम आपको सुनाएँगे एक शिष्य से गुरु ने गुरु दक्षिणा में सूखे पत्ते क्यों मांगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। बहुत समय पहले की बात है, पहले शिष्य गुरुकुल में ही शिक्षा ग्रहण किया करते थे। जब शिष्यों की शिक्षा पूरी हो जाती थी तो गुरु उनसे गुरु दक्षिणा लेते थे। एक बार की बात है, एक शिष्य ने बड़े ही विनम्रता पूर्वक अपने गुरु से पूछा, गुरुजी, कुछ लोग कहते हैं कि जीवन एक संघर्ष है, कुछ कहते हैं कि जीवन एक खेल है और कुछ जीवन को एक उत्सव मानते हैं। इनमें से कौन सा सही है? गुरु ने अपने शिष्य की बात को बड़े ध्यान से सुना और उत्तर दिया, पुत्र, जिन्हें गुरु नहीं मिला उनके लिए जीवन एक संघर्ष है और जिन्हें गुरु मिल गया उनका जीवन एक खेल है। और जो लोग गुरु द्वारा बताए गए मार्ग पर चलने लगते हैं वे मात्र ही जीवन को एक उत्सव का नाम देने का साहस जुटा पाते हैं। यह उत्तर सुनने के बाद भी शिष्य को पूरी तरह संतुष्टि नहीं मिली। गुरुजी इस बात को समझ रहे थे कि गुरु जी समझ रहे थे कि अभी जो शिष्य है वह पूर्ण रूप से संतुष्ट नहीं हुआ। वह कहने लगे कि चलो मैं तुम्हें एक कहानी सुनाता हूँ और ध्यान से सुनो। एक बार की बात है, किसी गुरुकुल में तीन शिष्यों ने अपनी शिक्षा संपूर्ण कर ली और गुरुजी से यह बताने के लिए विनती करने लगे कि हे गुरुदेव, आप बताइए आपको गुरु दक्षिणा में क्या चाहिए। गुरुजी पहले तो मंद मंद मुस्काने लगे, फिर बड़े ही स्नेहपूर्वक कहने लगे कि पुत्र, मुझे गुरु दक्षिणा में अगर तुम देना चाहते हो तो एक थैला भर के सूखी पत्तियां ला दीजिए, ला सकोगे क्या? वे तीनों मन ही मन बहुत प्रसन्न हुए, क्योंकि उन्हें लगा कि सूखी पत्तियां तो बड़ी आसानी से मिल जाएंगी और गुरु जी की इच्छा भी वे पूरी कर सकते हैं। सूखी पत्तियां तो जंगल में सब जगह बिखरी हुई मिल जाती हैं। वे बड़े उत्साह से एक स्वर में बोले, जी गुरुजी, जैसी आपकी आज्ञा, हम आपको सूखी पत्तियां ला कर देंगे। अब वे तीनों शिष्य चलते चलते जंगल में पहुंच चुके थे, लेकिन यह देखकर कि वहां पर तो सूखी पत्तियां केवल एक मुट्ठी भर थीं, उनके आश्चर्य का ठिकाना नहीं रहा। वे सोच में पड़ गए कि आखिर जंगल से सूखी पत्तियां उठाकर कौन ले गया। इतने में ही उन्हें दूर से आता हुआ एक किसान दिखाई दिया। वे उसके पास पहुंचकर उससे बड़े ही विनम्रता पूर्वक प्रार्थना करने लगे कि वे उन्हें केवल एक थैला सूखी पत्तियां दे दें।
अब किसान ने उनसे क्षमा याचना मांगते हुए कहा कि पुत्र, मेरे पास सूखी पत्तियाँ नहीं हैं। जो सूखियाँ पत्तियाँ थीं उनको मैंने ईंधन के रूप में प्रयोग कर लिया, इसलिए मैं तुम्हारी कोई भी मदद नहीं कर सकता। अब वे तीनों पास में ही एक जो गांव था उसकी ओर चल दिए कि हो सकता है कि गांव में कोई उनकी सहायता कर सके। वहाँ पहुंचकर उन्होंने जब एक व्यापारी को देखा तो बड़ी उम्मीद से उन्होंने उस व्यापारी से कहा कि उन्हें एक थैला सूखी पत्तियां देने के लिए प्रार्थना करने लगे। इस पर भी उन्हें निराशा ही हाथ लगी, क्योंकि व्यापारी कहने लगा कि छात्रों देखो, मैंने तो अपना सूखी पत्तियों को कुछ पैसे कमाने के लिए उन्हें पहले ही बेच दिया है, जिससे मेरी कुछ आमदनी हो गई। लेकिन व्यापारी ने उन्हें उदारता दिखाते हुए कहा कि एक बुढ़िया माँ है, वह अगर उसके पास तुम्हें सूखी पत्तियाँ मिल जाएं तो मैं उसका पता बताता हूँ। और उसने, क्योंकि वह सूखी पत्तियों को इकट्ठा करती रहती है, इसलिए तुम उस बूढ़ी माँ के पास जाओ और वहाँ पर तुम्हें सूखी पत्तियाँ मिल जाएंगी। पर यहाँ भी उन शिक्षार्थियों को जो विद्यार्थी थे उनका भाग्य साथ नहीं दे रहा था। वे बुढ़िया माँ के पास पहुँचे, क्योंकि बुढ़िया भी जब उनसे कहने लगी कि उनके पास तो सूखी पत्तियाँ ख़त्म हो गई हैं, कि बुढ़िया माई तो उन पत्तियों को अलग-अलग करके उनसे कई प्रकार की औषधि बनाती थी। अब निराश होकर तीनों छात्र खाली हाथ गुरुकुल लौट आए। गुरुजी ने उन्हें देखते ही स्नेहपूर्वक पूछा, पुत्र ले आए गुरु दक्षिणा? तीनों ने सर झुका लिया। गुरुजी द्वारा दोबारा पूछे जाने पर उनमें से एक शिष्य कहने लगा, गुरुदेव, हम आपकी इच्छा पूरी नहीं कर पाए। हमने सोचा था सूखी पत्तियां तो जंगल में चारों तरफ बिखरी रहती हैं, लेकिन बड़े ही आश्चर्य की बात है, लोग उनका भी कितनी तरह से उपयोग करते हैं। गुरुजी फिर पहले की तरह मुस्कुराते हुए प्रेम पूर्वक अपने शिष्यों से बोले, पुत्र निराश क्यों होते हो, प्रसन्न हो जाओ। यही तो ज्ञान है कि सूखी पत्तियां भी व्यर्थ नहीं जाती, बल्कि उनके भी अनेक उपयोग हुआ करते हैं। मुझे गुरु दक्षिणा के रूप में जो दे दी है तुमने। तीनों शिष्य गुरु जी को प्रणाम करके खुशी खुशी अब अपने घर की ओर चले गए। वह शिष्य जो गुरुजी से कहानी बड़े ध्यान लगाकर सुन रहा था, अचानक बड़े उत्साह से बोला, गुरुजी अब मुझे अच्छी तरह से ज्ञान हो गया है कि आप क्या कहना चाहते हैं।
आपका संकेत इसी ओर है ना कि जब सर्वत्र सुलभ सूखी पत्तियां भी निरर्थक या बेकार नहीं होती हैं तो फिर हम कैसे किसी भी वस्तु या व्यक्ति को छोटा और महत्वहीन मानकर उसका तिरस्कार कर सकते हैं। चींटी से लेकर हाथी तक, सुई से लेकर तलवार तक सभी का अपना अपना महत्व होता है। गुरुजी तुरंत ही बोले, हाँ पुत्र, मेरे कहने का भी यही तात्पर्य है कि हम जब भी किसी से मिलें तो उसे उसे मान सम्मान देने का पूरा प्रयास करें, ताकि आपस में स्नेह, सद्भावना, सहानुभूति और सहनशीलता का विस्तार होता रहे, हमारा जीवन संघर्ष के बजाय उत्सव बन सके। दूसरे, यदि हम किसी के जीवन को एक खेल ही मान मान लेते हैं तो बेहतर यही होगा कि हम जो है शांत और स्वस्थ प्रतियोगिता में ही भाग लें और अपने निष्पादन तथा निर्माण को ऊंचाई के शिखर पर ले जाने का प्रयास करें। अब शिष्य पूरी तरह से संतुष्ट था। वह कहने लगे कि मैं यही कहना चाहता हूँ कि यदि मन, वचन और कर्म तीनों ही सत्रों पर, तीनों ही चीज़ों पर इस कहानी का मूल्यांकन करें, यह कहानी खरी ही उतरी गई। प्रति पूर्वाग्रह से मुक्त मन वाला व्यक्ति अपने वचनों से कभी भी किसी को आहत करने का दुस्साहस नहीं करता। यही उसकी ऊर्जा उसके पुरुषार्थ के मार्ग में समस्त बाधाओं को हर लेती है। हमारे जीवन का सबसे बड़ा उत्सव पुरुषार्थ ही है, ऐसा ही विद्वानों का मत है। दोस्तों, अगर आपको हमारी कहानी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। राधे राधे।